नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं डीपी आज एक नए वीडियो के साथ आप लोगों के सामने हूँ। ये रिपोर्ट है राइटर की सेवनटीन ऑफ जनवरी 2024 की, जिसको इकोनॉमिक टाइम्स में भी छापा गया था, तो वहीं से मैंने ये रिपोर्ट लिया है और ये बड़ी ही इंटरेस्टिंग रिपोर्ट है। India rejects iron ore miner NMDC proposal for China export sources. Sources माने सूत्रों का ये कहना है इनका, सोर्सेस से कहा गया है कि इंडिया ने रिजेक्ट कर दिया है चाइना के एक्सपोर्ट को, एनएमडीसी के इस प्रपोजल को कि चाइना को और Iron -Ore को भेजा जाए। पूरी कहानी क्या है इसको आप लोग समझ लीजिए। कहानी ये है कि चाइना में बहुत सारे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट चल रहे हैं, सभी लोग जानते हैं। इसके लिए स्टील की ज़रूरत होती है, ये भी आवश्यक है, क्योंकि बिना स्टील के आयरन के डेवलपमेंट प्रोजेक्ट चल नहीं सकता। उस स्टील के लिए Iron -Ore चाहिए होता है, क्योंकि आयरन जो होता है Iron -Ore से ही तो निकाला जाता है। तो Iron -Ore China India से लेता है ज़्यादातर। Iron -Ore पर चाइना की डिपेंडेंसी इस हद तक है, आप समझ सकते हैं कि लगभग 2022 तक टोटल प्रोडक्शन का, टोटल एक्सपोर्ट का 80% और चाइना को निर्यात मतलब एक्सपोर्ट किया जाता था, बाकी 20% अन्य अदर कंट्रीज को दिया जाता था। अच्छा, इंडिया में Iron -Ore बहुत ज़्यादा है, इसलिए कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। और बढ़िया क्वालिटी का Iron -Ore है जिसमें लगभग 60% तक आयरन पाया जाता है, 50 टू 60% के बीच में आयरन पाया जाता है। हाई ग्रेड Iron -Ore है इंडिया में। तो इससे चाइना की हालत खराब हो गई है। चाइना ने रिक्वेस्ट किया इंडिया से कि आप हमें जो है 1.18 बिलियन टन Iron -Ore को भेज दीजिए एनएमडीसी से। एनएमडीसी क्या है? National mineral development corporation, NMDC से कहा बिलियन टन, 1.18 बिलियन टन चाइना की डिमांड थी। लेकिन भारत सरकार ने 2023 में डिमांड थी, भारत सरकार ने सीधे मना कर दिया, कहा नहीं। एनएमडीसी से कहा कि पहले आप अपने घरेलू जरूरतों को पूरा करिए, फिर आप बाहर के लिए एक्सपोर्ट करने की सोचिएगा, ठीक है, क्योंकि घरेलू बाजार में भी स्टील की खपत बहुत ज़्यादा है और स्टील महंगा होता जा रहा है। ये ऑफिशियल स्टेटमेंट आया है और इंडिया ने यह कह करके चाइना को ठुकरा दिया है कि मैं आपको बहुत ज़्यादा Iron -Ore नहीं दे सकता, ठीक है। लेकिन इसमें अंदर की वजह क्या है? अंदर की वजह यह ये है कि इंडिया ये चाहता है कि वो चाइना के ऊपर नकेल कसे किसी तरीके से, आपको मालूम होना चाहिए कि गलवान में स्टैंड ऑफ हुआ था, झड़प हुई थी, हिंसक झड़प हुई थी 2020 में, मई 2020 और जून 2020 में, जिसमें करीब 38 चाइनीज और 20 इंडियन सैनिक मारे गए थे। वैसे तो चाइना के ज़्यादा सैनिक मारे गए थे, माना जाता है करीब जो है उनके 75 के करीब सैनिक मारे गए थे, लेकिन जो ऑफिशियल या जो कुछ प्रमाणों के आधार पर जो सीधे सीधे दिखाई पड़ा वो 38 की बात स्वीकार की जाती है। ठीक, टू दिसंबर 2022 में फिर से तवांग में झड़प हुई और हद तो तब हो गई जब इस झड़प के बाद में इसकी, इसके ये कहीं पर लाइमलाइट में नहीं आ पाया। आप लोग भी जानिए, ये पता लगा जब शौर्य चक्र दिया जाना था या सेना मेडल दिया जाना था, तो सेना मेडल के उसमें डिक्लेरेशन जो होती है उसमें पता लगा कि 7 जून 2022 को भी पीएलए के सैनिकों ने टेकरी पोस्ट पर हमला किया था, शंकर टेकरी पोस्ट, और वहां पर सिपाही थे रमन सिंह, जिन्होंने गुत्थम गुत्था करते हुए 4 पीएलए सैनिकों को घायल कर दिया था और बाकी पीएलए सैनिकों को उल्टा पांव भागने के लिए मजबूर कर दिया था। उनकी राइफलें भी छीन लिया था इन्होंने, रमन सिंह ने, और इसके लिए उन्हें सेना मेडल दिया गया था, अभी इस साल दिया गया है। इसके अलावा 19 battalion J and K rifle, Jammu and Kashmir rifles के 27 नवंबर 2022 को नायब सूबेदार बलदेव सिंह अटारी, अटारी पोस्ट है वहां जम्मू कश्मीर बॉर्डर पर, वहां पर तैनात थे और 50 पीएलए सैनिक हमला कर दिए थे। समझिए जरा सा, एलएसी क्रॉस करने की कोशिश किया इन लोगों ने, लेकिन यहां पर भी इन्होंने सूबेदार बलदेव सिंह ने अदम्य साहस का परिचय देते हुए अपने प्राणों की परवाह न करके उनको ललकारा और उनको जो है वापस लौटने पर मजबूर किया। इसके लिए भी उन्हें सेना मेडल मिला। ठीक है, और अब ये सब बातें मीडिया में तो नहीं आई, लेकिन ये जब सेना मेडल के लिए जब पुरस्कार दिया गया तो उसमें जो डिक्लेरेशन किया जा रहा था उसमें बताया गया, तब समझ में आया कि इसके मतलब इसके माने कि दो बार और स्टैंड ऑफ मतलब वहां पर झड़प हुई है पीएलए की इंडियन सैनिकों से, समझ रहे हैं। इसके अलावा 15 बटालियन का एक कारनामा था जिन्होंने चाइना के अंदर घुस करके उनकी वो निकाली थी। एट्थ बटालियन के सिख लाइट इन्फेंट्री, सॉरी ये जो रमन सिंह थे ये eighth battalion Sikh light infantry के थे, समझ रहे हैं। पैरा एसएफ के जवानों का इसके अलावा आता है जिन्होंने कि जो है चाइना में वो कर किया था, अपनी कार्यवाहियाँ किया था। तो ये सब होते रहे थे। इसके वजह से भारत सरकार बहुत क्षुब्ध थी। कई राउंड की बातचीत के बावजूद भी जो है ये हल नहीं हो रहा था। तो अब भारत ने एकदम क्लियर कट वो कर दिया है कि कि अनऑफिशियल वे में एक मैसेज दे दिया है कि जब तक आप बॉर्डर डिस्प्यूट्स को सॉल्व नहीं करोगे, मैं कुछ भी आपको इस तरह से फ्री में देने को तैयार, इस तरह से देने को तैयार, फ्री में तो नहीं, पैसा लेकर दिया था, लेकिन इस तरह से कुछ भी आपको एक्सपोर्ट इंपोर्ट करने को तैयार नहीं हूँ। उसकी लिमिटेशन अब घटेगी ही घटेगी, बढ़ने वाली नहीं है, आप चाहे जितना परेशान हो। समझ रहे हैं? जबकि China का यहाँ पर एक कहना है कि आप बॉर्डर डिस्प्यूट को अलग रखिए और एक्सपोर्ट इंपोर्ट को, व्यापार को अलग रखिए। India का ये कहना है नहीं, दोनों चीज़ें साथ मिलकर के चलेंगी। अगर बॉर्डर हमारा अशांत रहेगा तो एक्सपो ये जो मतलब कि व्यापार हमारा नहीं चल पाएगा तब, जैसा कि पाकिस्तान के साथ India ने किया है। तो ये है पूरा घटनाचक्र। उम्मीद है कि आपके ये समझ में आया होगा कि क्या मसला है और भारत क्या स्टेप ले रहा है China को कंट्रोल करने के लिए। ये भी उम्मीद जताई जा रही है कि आने वाले दिनों में China को राइट डायरेक्शन में आना ही पड़ेगा India के साथ, अदरवाइज सब कुछ गड़बड़ हो जाएगा और China फिर टिक नहीं पाएगा सिस्टम में, जिस रेस से भाग रहा है उस रेस में टिक नहीं पाएगा। चलिए, इस उम्मीद के साथ कि सब कुछ अच्छा होगा भारत के लिए, अपनी वीडियो को यहीं पर समाप्त करता हूं। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।